अस्सलाम वालेकुम, मैं Motivational Sidra हूँ। छोटी सी बात करने आई हूँ। कल मुझे एक फ्रेंड ने बताया, she is teaching and she was disturbed a lot के एक बड़ी फस्सी मदर की कॉल उसको आती है और वो बोलती हैं कि मेरा बच्चा जो है वो बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहा है। और she she said this के मुझे समझ नहीं आता है कि why people complaint always about their kids, कि उनको बच्चा परफेक्ट चाहिए। ये सारी चीज़ें ना अब छोटी छोटी लगती हैं मुझे, बच्चा परफेक्ट चाहिए, ये नहीं करता, वो नहीं करता। अभी सिर्फ एक चीज़ पे मैं फोकस करने जा रही हूँ, that is गुस्सा, बच्चे का गुस्सा। इसमें वो सारी एग्जांपल्स भी जो मैं अपने प्रीवियस वीडियोस में बहुत बार दे चुकी हूँ, चाइल्ड साइकोलॉजी में बहुत बार टीच कर चुकी हूँ, टीचर्स को ट्रेन करते हुए भी ये बातें बार बार कर चुकी हूँ कि जब आप एक बच्चे को देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, आपको एक बच्चे को चोट लगी है, आपने बड़ी बचपन से उसके अंदर ये चीज़ भरी है कि आप उसे वापस उसी टेबल को हिट करते हैं और कहते हैं इसने मारा है ना आपको, इसने मारा है, तो फिर वो बच्चा जो है वो बदला लेना और रिवेंज और गुस्सा और डिप्रेशन ये सारा कुछ सीखता है। इसी के थोड़ा सा आगे चले तो आपने देखा है लाड लाड में बच्चे को पेरेंट्स कहते हैं गुस्सा आ रहा है आपको बहुत, देखो इसको बहुत गुस्सा आ रहा है। अब उसके जो वो बाकी जो जेस्चर्स आ रहे हैं, वो बड़े लाडले फेसेस बना रहे हैं, हम उससे खुश हो रहे होते हैं, हम कहते हैं कितना प्यारा लग रहा है। ये उसकी कंडीशनिंग हो रही है, वो बहुत कुछ ले रहा है हमसे। इसके अलावा जिस बारे में मैं आज बात करने आई हूँ ना, वो गुस्सा बड़ा कीमती है। मेरे बच्चे को जब वो आता है ना तो मैं बहुत खुश होती हूँ, मैं उसकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ। हालांकि मेरे इर्द गिर्द बड़े सारे नेगेटिव फोर्सेस होते हैं जो कि उस गुस्से पर उसे ब्लेम कर रहे होते हैं और उससे कहीं ज़्यादा बदतमीज़ी से रिस्पॉन्ड कर रहे होते हैं कि देखो इसको कितना गुस्सा आ गया है और ये क्या कर रहा है, यानी तुम्हारी औकात क्या है कि तुम इतना गुस्सा कर रहे हो, इतने से तुम हो। मीन्स ये सब कुछ उन नेगेटिव फोर्सेस के अंदर से बातें आ रही होती हैं और उस बच्चे से कहीं ज़्यादा बदतमीज़ वो बड़ा उसको रिस्पॉन्ड करके बता रहा होता है कि तुम्हारी जुर्रत कैसे गुस्सा करने की। मीन्स के गुस्सा करने के लिए सिर्फ मैं हूँ और मैं ही वैलिड हूँ क्योंकि मेरे हाथ पैर पावर तुमसे बहुत ज़्यादा है। ये भी एक बड़ा गंदा सा फैक्टर है, ये भी मैंने आपके सामने डिस्प्ले कर दिया। मैं इस चीज़ को कैसे प्रेशियस समझती हूँ, मेरे बच्चे को जब गुस्सा आता है मुझे क्यों मज़ा आता है, इसलिए कि उसको पता है how to say no to others. ये वो चीज़ है जो मुझे नहीं पता थी। मैं सारी ज़िंदगी लोगों को प्लीज़ करने में लगी रही। मुझे लगता था कि ये अगर मेरे पे खुश हो जाएंगे तो मेरा बड़ा फ़ायदा हो जाएगा या मैं बड़ी अच्छी हूँ। ये सारी चीज़ें प्रूव करने में मैंने अपना बड़ा नुकसान किया, बड़े गलत लोगों को सर्व किया, बड़े गलत लोगों की चाकरी की, बड़े गलत लोगों के ऑर्डर्स लिए, नहीं लेने चाहिए थे। बड़े बचपन से अगर मेरे साथ मेरे जैसी एक माँ होती, सिदरा होती, या मेरी टीचर होती, या मेरी कोई, मुझे कोई नज़र भी आ रही होती कोई ऐसी पर्सनैलिटी, तो मैं ज़रूर, क्योंकि मैं बड़ी इन चीज़ों में बड़ी ऑब्जर्विंग थी, मैं बचपन से ही जिस चीज़ को सीखती थी उसको अपने पल्लू में बांध लेती थी। आज भी जो चीज़ें मेरे साथ चल रही हैं वो डायरेक्टली रिलेटेड है मेरे चाइल्डहुड से। सो शॉर्टली एंड प्रिसाइजली अपने बच्चों के अंदर आने वाले गुस्से को जगह इसलिए ना दें कि मैं कह रही हूँ, इसलिए दें कि सोचें जहाँ जहाँ हमारा नुकसान हुआ था। हम सब ने नो नहीं बोलना सीखा था, हम लोगों ने अपने बड़े बड़े नुकसान किए थे इसी वल्नरेबल नेचर की वजह से, यस यस की वजह से। तो गुस्सा आने दें, गुस्से के साथ बच्चे को फेवर करें, हाँ उसे बदतमीज़ मत बनाएं। बदतमीज़ वो खुद नहीं बनेगा, हमारी वजह से बनता है। क्योंकि हम, अभी मैंने आपको एक एग्जांपल दिया कि मेरा बच्चा जैसे ही गुस्सा करेगा एक बदतमीज़ फोर्स उठेगी और वो उसको बै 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 करके तो उसको ये रियलाइज़ करवाने की कोशिश की जा रही है कि तुम्हारी औकात ही नहीं है, मतलब ये कि पहले मेरे जितने हो जाओ, हाथ पैर बड़े कर लो, फिर करना ये बदतमीज़ियाँ जो मैंने की हैं। सो शॉर्टली आप लोग समझें बात को, गेम को समझें। अगर आप और मैं अपने बच्चों को, अपने स्टूडेंट्स को, अपने माशरे में आने वाली जो नेक्स्ट जनरेशन है इसको सेंसिबल बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें खुद सेंसिबल होना पड़ेगा, एक कदम आगे सोचना पड़ेगा, हमें ये देखना पड़ेगा कि आखिर इस गुस्से का मतलब क्या है। मैं गुस्से को जिस तरीके से लेती हूँ उसमें कहीं पर भी किसी दूसरे को डिसेबल साबित करना नहीं आता। उसमें सिर्फ एक चीज़ है, Sada Haq ऐथे रख, दैट्स इट। इसके अलावा मुझे किसी चीज़ पे गुस्सा नहीं आता। मुझे सिर्फ उस बंदे पे गुस्सा आएगा जो मेरे पैर पे पैर रखेगा या जिसको अगर मैंने हाथ पकड़ाया तो वो मेरा हाथ उतारने की कोशिश करे, यानी वो गुस्सा, यानी वो शख्स या वो सिचुएशन जो मुझे यूज़ करने पे आ जाए, मुझे सिर्फ उस पर गुस्सा आता है। और ये गुस्सा बड़ा वैलिड है, ये अपने बच्चों के अंदर भरें। ये गुस्सा अगर उस ज़ैनब में होता जिसको एक बंदे ने कहा था ना कि यहाँ पर मेरे कुछ सिक्के गिरे हैं तो आओ ढूंढते हैं, अगर वो गुस्सा करती, क्रिटिकली एनालाइज करती और उसको बोलती कि तुम्हें मैं जानती भी नहीं हूँ, तुम्हें तो मैं थप्पड़ों से लाल कर दूंगी, खबरदार तुमने मेरा हाथ पकड़ा या मुझे हाथ भी लगाया। वो उसके साथ घंटों घूमती रही गलियों में, उसकी बातों में आती रही, क्योंकि वो अच्छी बच्ची थी, उसके अंदर कोई गुस्सा नहीं था। इसलिए अपने बच्चों को बताएं कि ये गुस्सा तुम्हारा हक है, इसे करते रहो और तब तक करते रहना जब तक तुम में जान बाकी है। और ये गुस्सा कभी भी रिएक्शन के तौर पे मत करना, ये गुस्सा सिर्फ अपनी ग्रोथ के लिए मुख्तस करके रखना। मुझे नहीं पता आप लोगों को मेरी बात समझ में आई है या नहीं आई है, क्योंकि मेरे साथ रहने वाले बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको कभी भी मेरी ये बात समझ में नहीं आई। उसकी रीज़न सिर्फ एक है, क्योंकि इसके लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करनी पड़ेगी। यानी सबसे पहले खुद तमीज़ सीखनी पड़ेगी, सबसे पहले उस बच्चे को उस शाउटिंग मोड में जाकर समझाने के बजाय उसको इस बात पर अप्रिशिएट करना पड़ेगा कि हाँ ये तुम्हारी बात बड़ी अच्छी है। आप इसमें बच्चे लड़ते क्यों हैं, वो कहाँ से ले रहे हैं वो सब कुछ, ये फिर एक नया टॉपिक हो जाएगा और काफ़ी लंबी बात हो जाएगी, इस पर भी बात करेंगे इंशाल्लाह। आप अपने कीमती वक्त में से मुझे वक्त देते हैं, थैंक यू सो मच। बच्चों को अप्रिशिएट किया करें, बच्चों को कोई भी चीज़ आप बदतमीज़ी से, गुस्से से या निगलेक्शन, रिजेक्शन से नहीं समझा सकते। हमारी मोहब्बत में कहीं ज़्यादा ताकत है। बच्चे क्या बड़े भी, आप अपने पर लेकर देख लें कि अगर आपसे कोई बदतमीज़ी से बात करे या आपको गुस्से से कोई चीज़ सिखाना चाहे तो क्या आप एक्सेप्ट करेंगे इस चीज़ को? हरगिज़ नहीं। So take your child as same as yourself. Thank you so much, goodbye.